ये इस गुड आफ्टरनून ओल फ्यू चैप्टर फूटीन प्रोबाबिटी ट्वेंडी थर्ड सम ट्वेंडी थर्ड एंड ट्वेंडी फॉर्ड ठीक है कल हमने लास सम् ट्वेंटी फॉर्स्ट तक किया था और मैंने आपको कॉइंज और डाइस के वारे में कल एक्स्प्ल या एक सिक्का तीन बार उच्छालो दोनों का रिजल्ट एक ही आता है ठीक है आप तीन सिक्के साथ में उच्छाल रहे हो या एक सिक्का आप तीन बार उच्छाल के फिर रिजल्ट लिख रहे हो दोनों का मतलब एक ही होता है ठीक है दोनों के आउटकम्स कितने आते हैं ए आप बोलोगे सर सिक्का एक ही है ना कोइन तो एक ही है लेकिन एक कोइन उच्छाला कितनी बार जा रहा है और हम रिकॉर्ड क्या कर रहे हैं तीन आउटकम्स को साथ में रिकॉर्ड कर रहे हैं इसलिए टू क्यूब आएगा वैसे जनरली इसका प्रोसीजर क्या होता है कभी एक सिक्का उट्शाल रहे हो तो टू स्क्वेर लिगते हो पेया अटेंशनल अलोफ यह जब आप तीन सिक्के उच्छालते हो तो आप फॉर्मूला में लिखते हो तो चलता है कि टोटल outcomes कितने आएंगे two cube is eight लेकिन जब आप एक सिक्का तीन बार उच्छाल रहे हो तब भी आंसर आठी आता है क्योंकि एक सिक्का तीन बार उच्छाल रहे हो तो आप answer बोलो के सर सिक्का तो एक ही है तो two raise to one कर देते हैं तो तो आपको two outcomes मिलेंगे वो wrong है यहां पर देखो eight outcomes क्य हो आते हैं क्योंकि आप record क्या कर रहे हो three outcomes आप देखो आप ऐसा नहीं है कि एक सिक्का एक बार उच्छाल के record कर रहे हो नहीं एक सिक्का आप एक दो तीन तीन के answer क्या है वह आप record करोगे मतलब एक triplet ले रहे हो इसको triplet बोलते हैं तीन साथ में ठीक है फिर आप वापस से तीन बार शिक्का ओच रहे हो और फिर वापस answer चेक कर रहे हो क्या रहा है तो तीन-तीन वाले जो आंसर तीन-टीन का आप triplet बना रहे हो ठीक है तो तीन सिक्क्याद रखना तीन सिक्के साथ में उच्छा ले जाए या एक सिक्का तीन बार उच्छाला जाए दोनों के outcomes कि इच टाइम तो एक गेम के अंदर एक वन रूपी कोई तीन बार उचाला जा रहा है और तीनों बार जो उसका आउटकम है उसको कंसिडर किया जाता है समझ में आया तो यहां पर आपको क्या लिखना है वेन और कॉइन वेन और कॉइन बदब एक कोई ठीक है इस टॉस्ट थ्राइस तीन बार ठीक है तो आपके पॉसिबल आउटकम्स क्या आएंगे हैड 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 आप ऐसा मानों कि आपने तीन बार उच्छाला तीनों बार हैड आया सिक्का एक ही था लेकिन कितनी बार उच्छाला आपने तीन बार उच्छाला तीनों बार क्या आया हैड आया फिर मैंने कैसे सिखाया था आपको एक एक पोजिशन चेंज करते जो पहली प्लेस पे आप टेल कर दो फिर सेकेंड प्लेस पे आप, now take three times tail, अब first place पे आप head ले लो, फिर second place पे आप head ले लो, बार बार इसको देखने का है, इसको देखोगे तो correct आ जाएगा, फिर third place पे, मैं भी ऐसे ही कर रहा हूँ, या पे देखके लिख रहा हूँ, tail tail, ठीक है, therefore, total number of primary outcomes, आपके primary outcomes क्या हो जाएंगे, is n, that is, एन आ गया, अब हम आगे देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है, see, हनीफ, जो बंदा है, वो हनीफ है, हनीफ wins if all the tosses gives the same result, देखो, हनीफ जीत जाएगा, वो एक game खेल रहा है, वो कब जीतेगा, जब उसके जितने भी tosses थे, मतलब जितनी बार उसने सिक्का उचा ला, और सारी यह time result same, result same, मतलब सब पे head आया है, सब पे, इसको same result बोलते हैं, वो लिखा भी हुआ है, that is three heads all, तो हनीफ, game में जीत जाएगा, अगर तीनों बार उसके head आया, या तीनों बार tail आया, मतलब जिसको बोला जाता है, same result, लेकिन, and loses otherwise, इसके अलावा वो हार जाएगा, मतलब तोटल eight outcomes है, eight outcomes में से ये दो outcome आये ना, तो वो जीत जाएगा, नहीं तो वो हार जाएगा, अगर इसके अलावा ये छे outcome आये तो, समझ में आया, और आपको probability किसकी निकल नहीं है, calculate the probability that Hanif will lost the game, ठीक है, Hanif जो हार रहा है, तो हारेगा कब, जब result same, क्योंकि आपके instructions में क्य लिखा हुआ है, Hanif जीतेगा, कब जीतेगा, जब same result, same result का मतलब क्या होता है, तीन ओपे head, क्योंकि आपे तीन सिक्कों की बात हो रही है, अगर दो सिक्कों की बात होती, तो same result क्या होता, head head, till, till, तो ये same results है, मतलब three heads या three tails, अगर three heads या three tails, outcomes में आते हैं, तो Hanif जीत जा हनीफ लूज दगेम, या Hanif लॉस दगेम, ठीके, तो Hanif कब-कब हारेगा, जब same result, नहीं आएंगे, तो same result को छोड़ दो, बाकी लिख दो, tail head, head, tail head, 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 tail, then head, tail, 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 head, tail, and tail, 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 head, tail, and tail, tail, नहीं है, मतलब, जब-जब ये outcomes आए, तब-तब Hanif हार गया, ठीक है, so, total number of favorable outcomes is M, that is, so, probability of A equals to M by N, 6 by 8, 2, 3 is a, 2, 4 is that clear, ओके, now 24th sum, 24th sum में सबसे पहले आपको बोला है, दो डाइस फिकने, ठीक है, simultaneously, all together, ठीक है, यहाँ पे दो डाइस फिकने जा रहे हैं, A die is thrown twice, अब देखो, die तो एक ही है, मैंने आपको जो बोला, मैंने उसमें बोला कि दो डाइस फिकने जा रहे हैं, दो डाइस फिकने जा रहे हैं, और एक die दो बार फिका जा रहा है, दोनों एक ही होता है, वैसे अलग-अलग चीज है, लेकिन हमको इसका result same ही मिलेगा, तो मैं बोल रहा हूँ कि दो बार चलाओंगा, फिर जो आउटकम्स आएंगे न वो कंसिडर करना है, तो मैंने एक ही die को एक बार चलाया, फिर दूसरी बार भी चलाया, दो एक बार में four आया, दूसरी बार में five आया, तो मैं दोनों कंसिडर करूंगा, इस तरह, तो आप दो dice, दो अलग-अलग die, साथ में अगर fake रहे हो, ठीक है, throw कर रहे हो, या एक ही die आप दो बार fake रहे हो, दोनों में result सेम मिलता है, वो ही जो कल हमने किया था, total 36 outcomes आएंगे, क्यों, देखो, आप एक die या दो, दो die मत देखो, आप ये देखो, आप record क्या कर रहे हो, या पर die die हमारे पास एक ही है, लेकिन आप result दो ले रहे हो, ठीक है, एक die को दो बार fake, एक बार fake, दो बार fake, जो result आया, वो दोनों result आप ले रहे हो, तो total कितने outcomes आएंगे, 36 outcomes, ठीक है, तो यहाँ पर, when a die is thrown twice, ऐसा लिखा हो, या question में ऐसा लिखा हो, when two dies are thrown simultaneously, दोनों में 36 outcomes आएंगे, ओके, तो आपके sample space क्या बनेंगे, वो सारे बनाने हमको यहाँ पर, one one, one two, one three, one four, one five, one six, ठीक है, यह देखो, यह थोड़ा लंबा है, लेकिन इसके बन जाने के बाद सब कुछ easy, आपको easily सब कुछ मिल जाएगा, और coin और dice वाला sum, और card वाला sum, इन तीनों म two four, two five, two six, then three one, three two, three three, three four, three five, three six, then four one, four two, four three, four four, four five, four six, four seven नहीं होता, five one, five two, five three, five four, five five, five six, six one, six two, six three, six four, six five, six six, okay, so total number of primary outcomes is n, that is, अब probability में क्या बोला है, दिख लेते हैं, what is the probability that five will not come up either time, आपको probability find करनी है कि five will not come up either time, yes, देवनशी, इसका मतलब क्या होता है, इसे कैसे बोल सकती है, आई गई नहीं नहीं आना चाहिए, sit, मतलब आपको probability आपे पूछी गई है कि five एक बार भी नहीं आना चाहिए, ठीक है, जहाँ जहाँ five आया, एक बार भी आया तो आपको वो नहीं लेना है, आपको वो outcome नहीं लेना है, either time मतलब देखो क्योंकि outcomes है न, एक बार भी फाइव नहीं आना चाहिए, आपको वो outcome लेने हैं, जिसमें five नहीं हो, एक बार भी नहीं होना चाहिए, तो भाई, एक, दो, ग्यारा, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, इन सब में five है, ठीक है, five चाहिए ही नहीं हमें, तो total 36 outcomes ह 36 में से 11 गए, तो बाकी बचे 25, 25, तो M आएगा 25, तो event बनाओ, event that five will not come either time, ठीक है, अब इसको directly लिखना है अगर आपको, तो वो भी कर सकते हो, नहीं तो क्या करो, आपको कभी ऐसा मन में satisfaction नहीं हो रहा है, तो आप detail में जाओ, आप 25 outcomes दिखाओ, ठीक है, 36 में से बाकी के, जो 25 outcomes है, one one, one two, one three, one four, one six, then two one, two two, two three, two four, two six, three one, three two, three three, three four, three six, ठीक है, four one, four two, four three, four four, four six, five की कोई लाइन नहीं आएगी, six one, six two, six three, six four, six six, then six six, okay, आप कांट करने, one two, three, four, five six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, So, total number of favorable outcomes is M, that is 20, so probability of A, that is M by N, that is 25 by 36, cancellation नहीं हो रहा है, Is that clear? Okay, now, second condition में आपको बोला है, five will come up at least once, this is the most important, at least and at most, at least or at most, most important होता है, अप अप लिस्ट का मतलब हिंदी में याद रखो, ठीक है, at least का मतलब होता है कम से कम, At least का मतलब होता है, अब बच्चे को क्या लगता है, कम से कम मतलब, उससे कम होगा, कम से कम का मतलब यह नहीं होता है, for example, मैं आपको बोलता हूँ कि मैं फुल जिम करके गया, दो-तीन मनटा exercise कर गर पे गया, अब मुझसे पूछा जा रहा है कि वही, आज बहुत बूख लगी है, तो रोटी कितनी खाएगा, तो मैं बोलता हूँ, कम से कम आठ तो खाऊंगा, इसका मतलब क्या हुआ, मैं translation नहीं पूछ रहा हूँ, मैं आपको मतलब पूछ रहा हूँ, कि अगर मैं बोलता हूँ, कम से कम आठ खाऊंगा, उसका मतलब क्या हुआ, येस प्रिंस, वेरी गुद, वेरी गुद, ठीक है, कम से कम आठ मतलब आठ से कम, नहीं, आठ तो खाऊंगा, उससे जादा भी, तो कम से कम का मतलब होता है, उतना या उससे जादा, कम से कम का मतलब होता है, अट लीस्ट का मतलब होता है, या तो उतना, जैसे अट लीस्ट फाई है, या फाई, या उससे जादा, उससे कम नहीं होगा, ठीक है, और at most का मतलब होता है जादा से जादा, मैं किसी party में चला गया और मेरा favorite वहाँ पे हलवा या ice cream कुछ है, और मेरे friend बोल रहे हैं अब मुझे देखके, अब तो तु जम के खाएगा, तो मैं बोल रहा हूँ at most पांच खाऊंगा, लब जादा से जादा पांच खाऊंगा, यह उसे कम हो, at most में उल्टा होता है, ठीक है, आपको ऐसा लगता होगा, at most में उतना यह उसे जादा, वो होता है at least में, जब हिंदी बोलोगे न, तो आपको exactly पता चलेगा, at most का मतलब होता है, जादा से जादा, उससे जादा नहीं, जादा से जादा मैं पांच खाऊंगा, यहां उससे कम हो सकता है, उससे जादा नहीं, तो यह at least है, ठीक है, तो बोला गया है, कम से कम एक डाय पे, five will come at least once, कम से कम एक बार तो five आना चाहिए, अब कम से कम एक पे आना चाहिए, तो दो पे भी आएगा तो, तो जहां जहां आपको five दिख रहा है, वो आप ले होगे, क्योंकि यहां पे बोला गया है, at least एक बार तो five होना चाहिए, ठीक है, तो जो ग्यारा हमने पहले देखे थे न, वही ग्यारा भी आएंगे, ठीक है, क्योंकि उन में five है, बाकी सब में five, नहीं है, तो यहां पे आप event बनाओगे again, event that five will come up at least once, ठीक है, तो ग्यारा outcome आएंगे, one five, two five, three five, four five, five one, five two, five three, five four, आप एकी लाइन में लिक सकते हो, सारा, ऐसे कोई नीचे लिक ने, इसे यह वाला जो है ना, इस तरही बना, ठीक है, then five six, then six nine, six five, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, so total number of favorable outcomes is M, that is, so probability of B equals to M by N, that is, 11 by 36, कुछ गांसलेशन नहीं हो रा है, okay?